हेलो दोस्तों, मैं हूं Dr Nadeem Khan. मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आपको बताऊंगा Acna pimples के लिए homeopathic medicine बताऊंगा जो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। तो दोस्तों, अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा Acna pimples हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा मुहासे हो रहे हैं, कील मुहासे हो रहे हैं और आपने बहुत सारी मेडिसिन यूज कर ली है लेकिन आपके Acna pimples ठीक नहीं हो रहे हैं, बहुत सारी क्रीम यूज कर ली हैं तब भी आपके Acna pimples ठीक नहीं हो रहे हैं, तो आपके लिए दोस्तों ऐसी मेडिसिन लाया हूँ। आपने कितनी भी मेडिसिन यूज कर ली है, एक बार इसको यूज कीजिए, आपके Acna pimples हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इस वीडियो में दोस्तों थ्री मेडिसिन बताऊंगा, यानी तीन तीन दवाई बताऊंगा। एक लगाने के लिए क्रीम बताऊंगा और पीने के लिए दो ड्रॉप बताऊंगा, जो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है सभी तरह के Acna pimples में। अगर आप मेडिसिन खाते खाते थक गए हैं, आपके pimples किसी मेडिसिन से भी ठीक नहीं हुए हैं और ठीक हो भी जाते हैं जब तक यूज करते हैं हो जाते हैं, मेडिसिन छोड़ने के बाद या क्रीम छोड़ने के बाद फिर से वापस आ जाते हैं, तो आज दोस्तों परमानेंट इलाज के लिए मैं कुछ homeopathic medicine लाया हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये कुछ इस तरह की होती है। ये R53 के नाम से जानी जाती है और डॉक्टर रेकवेग एक कंपनी है जो जर्मन की कंपनी है जो इसको बनाती है। दोस्तों बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। अगर आपको Acna pimples कितने भी हो रहे हैं और किसी भी टाइप के हैं, यानी किसी भी तरह के हैं, बारीक हैं, मोटे हैं, पस वाले हैं या आपके सूखे हैं, किसी भी तरह के Acna pimples हैं, तो उसको ठीक करने की बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है और बहुत अच्छी रिजल्ट देती है। क्या आपके कितने भी पुराने Acna pimples हैं, जैसे किसी किसी के एक दो साल पुराने हैं या इससे भी पुराने हैं लेकिन ठीक नहीं हो रहे हैं, तो उसको ठीक करने की बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों इसमें मेडिसिन जान लेते हैं कौन कौन सी मेडिसिन डली हुई है। तो सबसे पहली जो मेडिसिन डली उसमें अमोन अमोनियम ब्रोमेटम डली हुई है, ब्रोमियम डली हुई है, हिपर सल्फ डली हुई है, जुगलेंस डली हुई है, काली ब्रोम डली हुई है, लीडम पाल डली हुई है, नेट्रम ब्रोमेटम डली हुई है, नेट्रम सी डली हुई है, प्लेसेंटा डली हुई है, वियोला डली हुई है। दोस्तों ये जितनी भी मेडिसिन इसमें ऐड की हुई हैं ये Acna pimples की बेस्ट मेडिसिन मानी जाती है। सभी तरह की Acna pimples को ठीक करने की एक अचूक मेडिसिन ऐड की हुई है और बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और बहुत ज़्यादा फास्ट रिजल्ट देने में मदद करती है। आप इसको एक बार यूज कीजिए। अगर आपको कितने भी पुराने Acna pimples हैं तो उसको ठीक करने की बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अब दोस्तों मैं इसको यूज करने का तरीका बता देता हूँ आपको यूज किस तरह से करना है। आपको इस, इसे इस तरह से खोल लेनी है। ये एक इसमें इंफॉर्मेशन पेपर भी होता है। दोस्तों एक कांच की फ़ाइल होती है और दोस्तों बाईस एम एल की फ़ाइल होती है।
ये आपको दोस्तों इसकी दस दस ड्रॉप दिन में तीन बार लेनी है, दस से पंद्रह ड्रॉप। आप चाहे तो पंद्रह ड्रॉप भी ले सकते हो, दस से पंद्रह ड्रॉप दिन में तीन बार लेनी होती हैं। जिनकी एज कम है दोस्तों उनको दोस्तों कम लेनी है, इसकी पाँच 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 से सात ड्रॉप लेनी है। जो बारह साल से कम है और जो बारह साल से ऊपर हो गए उनको दस से पंद्रह ड्रॉप दिन में तीन बार, और जिनकी एज बारह साल से और छः साल के बीच में है उनको इसकी पाँच से सात ड्रॉप दिन में तीन बार लेनी है। तो दोस्तों बहुत अच्छे रिजल्ट देगी, बहुत अच्छा काम करेगी। मैं आपको यूज करने का तरीका सही से दिखा देता हूँ। आपको इस तरह से खोल लेनी है। ये मान लीजिए मेरे हाथ में आधे कप का आधा कप पानी है, आधे कप के आधे कप पानी में दस से पंद्रह ड्रॉप दिन में तीन बार लेनी है, थोड़े से पानी में डालकर, यानी आधे कप के आधे कप में इसकी पंद्रह पंद्रह दस से पंद्रह ड्रॉप दिन में तीन बार। और जिनकी एज कम है, बारह साल से कम है, तो उनको इसकी पाँच से सात ड्रॉप दिन में तीन बार। अब दोस्तों मैं इस दूसरी मेडिसिन दिखा देता हूँ जो पीने के लिए होती है, बाद में लगाने के लिए भी एक क्रीम बताऊंगा। तो दोस्तों ये कुछ इस तरह की होती है, ये Berberis aquifolium के नाम से जानी जाती है। Berberis aquifolium Q, क्यों इसकी पावर होती है, जैसे थर्टी पावर होती है, टू हंड्रेड पावर होती है, तो क्यों इसकी एक पावर है, तो आपको Berberis aquifolium क्यों लेना है। दोस्तों बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन मानी जाती है Acna pimples के लिए और बहुत ज़्यादा यूज होने वाली मेडिसिन है Berberis aquifolium. अगर आप होम्योपैथिक यूज करते हैं तो आपको पता होगा Berberis aquifolium दोस्तों स्किन डिसीज़ में बहुत अच्छे रिजल्ट देगी, बहुत अच्छा काम करती है सभी तरह के Acna pimples को। और अगर आपके खून में भी गर्मी है दोस्तों, खून की गर्मी को भी निकालने में मदद करती है, ब्लड प्यूरीफायर भी करती है, खून को ब्लड प्यूरीफायर करती है, यानी खून सफा भी, खून सफा का काम करती है। अब दोस्तों इसको भी यूज करने का तरीका बता देता हूँ मैं। तो आपको इसे कुछ इस, आपको अंदर से कुछ इस तरह की देखने को मिलेगी। ये कांच की फाइल होती है और तीस एम एल की फाइल है, आपको एस बी एल की ले लेनी है, बहुत अच्छे रिजल्ट देती है ये भी। आपको इसकी पंद्रह पंद्रह ड्रॉप दिन में तीन बार पीनी है अगर आप एडल्ट हैं। उसी तरीके से आधे कप का आधा कप पानी लेना है और उसमें पंद्रह ड्रॉप दिन में तीन बार पीनी है, जिनकी एज बारह साल से ऊपर है। और जिनकी एज बारह साल से कम है उनको हाफ डोज कर देनी, यानी पाँच से सात ड्रॉप कर देनी है उनको, पाँच सात ड्रॉप दिन में तीन बार लेनी है थोड़े से पानी में डालकर। अब दोस्तों मैं तीसरी मेडिसिन दिखा देता हूँ जो लगाने के लिए होती है, क्रीम फॉर्म में आती है। ये कुछ इस तरह की होती है। ये Aqui प्लस के नाम से जानी जाती है, Aqui plus cream के नाम से जानी जाती है। और दोस्तों ये बेस्ट क्रीम में से एक क्रीम मानी जाती है। होम्योपैथी की जितनी भी क्रीम आती हैं जो बेस्ट होती हैं उनमें सबसे अच्छी मेडिसिन है ये, मेडिसिन का ही काम करती है, बहुत ही इफेक्टिव क्रीम है। दोस्तों इसमें भी मेडिसिन जान लेते हैं कौन कौन सी मेडिसिन डली हुई है।
तो दोस्तों थूजा डली हुई है, Berberis एक्यूफोलियम डली हुई है, कैलेंडुला डली हुई है, लीडम पाल डली हुई है, हाइड्रेस्टिस डली हुई है, कुरकुमा लोंगा डली हुई है। और दोस्तों ये जितनी मेडिसिन ऐड की हुई हैं, अगर आपके चेहरे पर Acna pimples है, आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा रेडनेस है, या आपके चेहरे पर किसी भी क्रीम से या किसी मेडिसिन से साइड इफ़ेक्ट आ गया है तो उसको भी हटाने में मदद करती है। जैसा आपने कोई एलोपैथी की क्रीम लगाई है और उससे आपका फेस जो है वो रेडनेस हो, हो गई है, चेहरे पर लाली आ गई है, तो उसको भी ठीक करने में मदद करती है और Acna pimples को दूर करने की बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अब दोस्तों मैं इसको भी यूज करने का तरीका बता देता हूँ आपको यूज किस तरह से करना है। दोस्तों कुछ इस तरह से यूज करनी है। पहले अपना फेस धो लेना है, यानी अपना चेहरा धो लेना है, उसके बाद साफ़ कर लेना चेहरा। दोस्तों किसी भी चीज़ से धो सकते हो, जैसे फेस वॉश यूज करते हो या आप कोई सोप यूज करते हो स्पेशली में, आप उससे धो लीजिए। और धोने के बाद अपना चेहरा टावल से अच्छे से साफ़ कर लेना है। उसके बाद ये क्रीम लगानी है। आप चाहे तो इसे एक बार दिन में भी लगा सकते हो और आप चाहे तो इसे एक बार रात में भी लगा सकते हो। रात में तो दोस्तों ज़रूर लगानी है, आप चाहे तो दिन में भी लगा सकते हो। और दिन में लगाने के बाद धूप में भी जा सकते हो, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। मैं अंदर से दिखा देता हूँ आपको। अंदर से दोस्तों इसमें कुछ एक इन्फॉर्मेशन पेपर भी निकलता है, मैं दिखा देता हूँ, कुछ इस तरह का, इसी के अकॉर्डिंग होता है। और दोस्तों ये अंदर से कुछ इस तरह की होती है, ये 25 ग्राम की फ़ाइल होती है और आपको इसे सिंपल सा खोल लेना है इस तरह से और इस तरह से लेकर अपने फेस पर लगा लेनी है चेहरा धोने के बाद। और थोड़ी देर दोस्तों इसे रब कर देना है, यानी स्किन में पहुंचा देनी है। ये जो क्रीम होती है ये स्किन में पहुंचा देनी है, यानी जब स्किन में समा जाए उसके बाद आपको सो जाना है, यानी जब आप नाइट में लगाओ तो नाइट में लगाने के बाद छोड़ देनी है और सुबह को अपना फेस धो लेना है। दोस्तों आप चाहे तो इसे एक बार दिन में भी यूज कर सकते हो। तो बहुत ही इफ़ेक्टिव क्रीम है और बहुत अच्छी रिजल्ट देगी और बहुत अच्छा काम करती है। अब दोस्तों इनकी एमआरपी की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों ये एक सौ दस रुपये एम आर पी की होती है और जो ये R53 है, R53 जो है, आर तिरपन के नाम से जो है, ये दो सौ सत्तर रुपये एम आर पी की आती है। और दोस्तों ये जो Berberis aquifolium Q है ये दो सौ पंद्रह रुपये एम आर पी की होती है। ये तीनों मेडिसिन आपको होम्योपैथिक के किसी भी मेडिकल पर उपलब्ध मिल जाएंगी। आप चाहे तो इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, ऑनलाइन भी मिल जाएंगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Bell icon को भी दबा दीजिए ताकि मैं तब भी नई वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।